नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Searchadda24 में। दोस्तों आरआरसी ईस्टर्न रेलवे की तरफ से दोस्तों काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है आप सभी के लिए। यहाँ पे दोस्तों काफ़ी दिनों से इंतज़ार किया जा रहा था ग्रुप डी 2019 का पैनल लिस्ट कब तक आएगा। तो यहाँ पर दोस्तों फाइनली पहला प्रोविजनल पैनल लिस्ट जारी कर दिया गया है कोलकाता रीजन की तरफ से, जो कि ईस्टर्न रेलवे में आता है। और यहाँ पे दोस्तों काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है आप सभी के लिए, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों जो पहला पैनल लिस्ट आया है यहाँ पर आया हुआ है 3345 बच्चों का आया हुआ है। और काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ आप सभी के लिए, क्योंकि काफ़ी दिनों से वेट किया जा रहा था। तो यहाँ पर पहला पैनल लिस्ट जारी कर दिया गया है। और ये जो दोस्तों पैनल लिस्ट है, ये पहला प्रोविजनल पैनल लिस्ट है, तो इसमें कुछ चेंजेस किया भी जा सकता है आगे जाकर, ठीक है, क्योंकि ये फाइनल पैनल लिस्ट नहीं है, ये प्रोविजनल पैनल लिस्ट है। बट आपको घबराना नहीं है, अभी और भी पैनल लिस्ट आएंगे, ठीक है। ये तो पहला पैनल लिस्ट है, तो आगे वेट कीजिए, आगे और भी पैनल लिस्ट आएंगे धीरे धीरे करके, ठीक है। बट काफ़ी अच्छी अपडेट ये है कि बहुत दिनों से इंतज़ार हो रहा था कि ग्रुप डी का पैनल लिस्ट कब जारी होगा इसका आ, कोलकाता रीजन का। तो फाइनली आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी गुड न्यूज़ है, यहाँ पर प्रोविजनल पैनल लिस्ट जारी हो चुका है ईस्टर्न रेलवे की तरफ से। दोस्तों ये पैनल लिस्ट वाले पीडीएफ को हम टेलीग्राम वाले ग्रुप में डाल चुके हैं, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर CCAA कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए कुछ इन्फॉर्मेशन भी दी गई है और कैसे सेलेक्ट किया गया है CCAA कैंडिडेट्स को, तो ये भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। तो ये वीडियो दोस्तों काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है, खासकर CCAA कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स की, क्योंकि यहाँ पर हम CCAA कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स की बात करने वाले हैं, उनको किस तरह से सेलेक्ट किया गया है। और कुछ ऐसे भी कैंडिडेट्स हैं जिनको CCAA कैटेगरी के अंदर कोटा नहीं मिला है, उनको बाहर कर दिया गया है, तो कुछ ऐसे भी हैं और उसका क्या कारण है वो भी यहाँ पर दिया गया है। तो ये वीडियो दोस्तों काफ़ी हेल्पफुल होने वाला आप सभी के लिए, तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों बात करिए आपका पैनलिस्ट कब आया, तो पैनलिस्ट दोस्तों ये आपका 27 अप्रैल को पैनलिस्ट जारी कर दिया गया था और ये पहला प्रोविजनल पैनल लिस्ट है। अगेंस्ट यहाँ पर सीरियल नंबर दिया गया है, ठीक है, जो कि आपका एक 2019 है और लेवल वन की पोस्ट के लिए ये आपका जो पैनल लिस्ट है जारी किया गया है। यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए जानना, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे पहला पॉइंट तो बताया गया कि against ten thousand eight hundred eight sixty eight notified vacancy against centralise employment notification number, आप लोग ये देख सकते हैं ईस्टर्न रेलवे के अंदर इतनी वैकेंसी थी, ठीक है। मेट्रो एंड सीएलडब्ल्यू की बात हो रही है यहाँ पर। First provisional part panel of three thousand three hundred forty five candidates. तो दोस्तों पहला जो यहाँ पर प्रोविजनल पैनलिस्ट आया हुआ है, यहाँ पर three thousand three hundred forty five बच्चों को सेलेक्ट किया गया है, ठीक है। यहाँ पर सेंट्रल नोटिफिकेशन नंबर दिया गया, किस बेसिस पे लिया गया, यानी लेवल वन की पोस्ट पे लिया गया, सेवन्थ पे कमीशन के हिसाब से लिया गया है, ठीक है। यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, candidates may please note that this provisional part panel is only consist of candidate short listed in ex serviceman, ठीक है, CCA and partially UR candidates. तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर तीन कैटेगरी के स्टूडेंट्स को लिया गया है, जो कि आपका एक्स सर्विसमैन है, ठीक है, दूसरा है आपका CCA कैटेगरी वाले और तीसरे हैं यूआर कैंडिडेट्स के लिए। तो यहाँ पर तीन ही कैटेगरी को लिया गया है, ठीक है। फर्स्ट पैनल लिस्ट में तीन कैटेगरी को लिया गया है, एक्स सर्विसमैन, CCA कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स और यूआर कैंडिडेट्स को, ठीक है।
आगे बात करते हैं U R candidates whose D V has been done at a Howrah division. और यहाँ पर यू आर के अंदर उन कैंडिडेट्स को लिया गया है जिनका डी वी जो है यानी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है हावड़ा रीजन में हुआ है, ठीक है, हावड़ा डिवीज़न में हुआ है, उन्हीं स्टूडेंट्स को यहाँ पर लिया गया है, ठीक है। बाकी ऐसा मत सोचिए कि बाकियों को नहीं लिया जाएगा, बाकियों को भी लिया जाएगा, उनका सेकंड पैनलिस्ट में, थर्ड पैनलिस्ट में नाम आएगा। यहाँ पर उन्होंने स्पेशल बोला है कि जो इसके अंदर जिनका नाम है you are candidates जो है वो सिर्फ और सिर्फ वही बच्चे हैं जिनका डीवी जो है हावड़ा डिवीज़न में हुआ था, ठीक है। तो इसमें थोड़ा कंफ्यूज मत होइएगा। आगे देखिए क्या बोला गया है, result of other DV shortlisted candidates will be uploaded in due to course. तो बाकी बच्चों का रिजल्ट भी धीरे धीरे अपलोड किया जाएगा, ठीक है। तो आप इसमें घबराइएगा मत, ये सिर्फ पहला पैनल लिस्ट है, ठीक है। आप लोग वेट कीजिए, अभी और पैनल लिस्ट आना बाकी है, ठीक है। आगे देखिए क्या बोला गया है, this is a purely provisional. तो यहाँ पर तो साफ बोला गया है कि ये जो आपका पैनल लिस्ट है, पहला जो पैनल लिस्ट आया है ये प्रोविजनली है, ठीक है। इसमें कुछ ना कुछ चेंजेस किया जा सकता है आगे भी। तो अभी आप ये मत कन्फर्म समझिए कि आपका जो ज्वाइनिंग लेटर है हंड्रेड परसेंट आएगा ही आएगा। यहाँ भी देखिए साफ यही चीज़ लिखी गई है, ठीक है। तो ये अभी ज़रूरी नहीं है, ठीक है। आप लोग वेट कीजिए, इसमें कुछ ना कुछ चेंजेस भी हो सकता है। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट होगा, बट हो भी सकता है, क्योंकि यहाँ पे बोला गया प्रोविजनल पैनलिस्ट है, तो कुछ अप एंड डाउन हो सकते हैं, कुछ स्टूडेंट्स आ भी सकते हैं, कुछ स्टूडेंट्स में से जा भी सकते हैं पहले पैनलिस्ट में से, तो ये थोड़ा अप एंड डाउन हो सकता है, इसलिए यहाँ पर उन्होंने प्रोविजनल पैनलिस्ट जारी किया है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ अप एंड डाउन हो सकता है, पॉसिबल है भी और नहीं भी है, ठीक है। तो इस पर आपको ध्यान नहीं देना है। आगे देखिए क्या बोला गया सेकंड पॉइंट के अंदर। तो सेकंड पॉइंट में बोला गया the allotment of post for a candidate is as per merit. तो मेरिट के अकॉर्डिंग ये पैनलिस्ट बनाया गया है, प्लस यहाँ पे मेडिकल स्टेटस के अकॉर्डिंग बनाया गया है, ठीक है। और कितनी सीट है उस वैकेंसी के अंदर उसके हिसाब से बनाया गया है। तो ये जो पैनल लिस्ट है आपका, आपके मेरिट मेडिकल स्टेटस के अकॉर्डिंग ही बनाया गया है, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट सी की बात करते हैं। सी में दोस्तों सी सी ए कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स की बात की गई है और यहाँ बोला गया है the candidature of दो C C A candidates who have appeared in NCVT examination in April 2019 or post April 2019 as per NSS certificate issued by NCVT has not been considered in the term of clause number दिया गया है बारह दो ऑफ नोटिफिकेशन फॉर CEN और ये आरआरसी का नोटिफिकेशन नंबर दिया गया है जो कि है आपका ज़ीरो वन टू थाउजेंड नाइनटीन। तो ये क्लॉज नंबर 12.2 क्या है, इसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया, अगर आपने नहीं देखा तो आई बटन पे आपको मिल जाएगा, वीडियो जरूर देखिएगा क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट बातें मैंने उसमें बताई है। फिलहाल मैं यहाँ बताता हूँ आपको कि सी पॉइंट यहाँ पर क्या कहना चाहता है। यहाँ पर यही बताना चाहते हैं कि जिन स्टूडेंट्स का बारह चार दो हज़ार उन्नीस के बाद आपका जो एनएसए सर्टिफिकेट का एग्ज़ाम जो होता है, यानी जिस जिसे हम लोग बोलते हैं नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट, यानी एनएसए का जो एग्ज़ाम हुआ है आपका वो बारह चार दो हज़ार उन्नीस के बाद जिनका हुआ है उनको यहाँ पर पैनल लिस्ट में कंसीडर नहीं किया है। तो जिनका भी ये डाउट था कि 109 वाले जो बैच हैं, क्योंकि 109 वाले बैच ज़्यादातर वही बच जिनका जो एग्ज़ाम है वो बारह चार दो हज़ार उन्नीस के बाद हुआ है, उन बच्चों को यहाँ पर कंसीडर नहीं किया गया है। आप लोग ये डेट देख लीजिए, इसी डेट की वजह से काफ़ी बच्चों को आउट कर दिया जा रहा है यहाँ पर। और इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी काफ़ी वीडियो बनाया हुआ है, आप सभी ने देखा भी होगा।
फिलहाल अभी लेटेस्ट में मैंने ये भी बताया था कि जो एनआर है नॉर्दर्न रीजन, वहाँ पर भी यही इशू हुआ है और वहाँ पर भी जो उनका स्टेटस शो कर रहा है वहाँ पर काफ़ी बच्चों को बारह चार हज़ार उन्नीस के कारण के वजह से ही बाहर कर दिया गया फाइनल मेरिट में से। तो यहाँ भी वही किया गया है। यहाँ पर भी यही बोला जा रहा है कि जो 12.2 क्लॉज नंबर दिया गया है, यानी पैराग्राफ नंबर 12.2 दिया गया है, उस पैराग्राफ के अंदर बताया गया था कि बारह चार हज़ार उन्नीस के बाद जिनका भी अप्रेंटिस पूरा हो रहा है और एग्ज़ाम जो है या फिर सर्टिफिकेट इशू हो रहा है, हम उसको कंसिडर नहीं करेंगे, वहाँ पर साफ बोल दिया गया था। यहाँ पर फाइनल Panel list में उन्हीं बच्चों का नाम आएगा जिनका बारह चार हज़ार उन्नीस से पहले जो है सर्टिफिकेट, मार्कशीट सब कुछ आ चुका है और उनका और उनका जो ट्रेनिंग है वो भी पूरा हो चुका होगा, तो उन्हीं बच्चों को ही यहाँ पर फाइनल Panel list में जगह मिलेगी। ठीक है, तो मे बी आपको ये डाउट क्लियर हो गया होगा क्योंकि यहाँ पर भी काफ़ी बच्चों को बाहर कर दिया गया है और ये इशू जो है बारह चार हज़ार उन्नीस वाला इशू जो है अप्रेंटिस स्टूडेंट्स का पीछा नहीं छोड़ रहा है। बात करते हैं डी पॉइंट की, तो डी पॉइंट में दिया गया the candidature of those CCA candidates who have submitted diploma in engineering certificate और graduate act apprentice certificate lies of course completed act apprentice CCA has not been considered in the term of special note under clause number 6.0 of the notification number ये दिया गया है। तो यहाँ पर बेसिकली क्या बात हुई है, जो CCA कैटेगरी वाले जो स्टूडेंट्स हैं यहाँ पर वही बच्चे इंक्लूड होंगे जो टेंथ बेसिस पे अप्रेंटिस करते हैं प्लस आईटीआई बेसिस पे अप्रेंटिस करते हैं। तो यहाँ पर उन्हीं बच्चों को इंक्लूड किया जाता है CCA कैटेगरी के अंदर। ठीक है, अगर आपने डिप्लोमा किया है, ठीक है, डिप्लोमा करने के बाद आप अप्रेंटिस करते हो फिर आपको यहाँ पर कंसीडर नहीं किया जाएगा। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ उन्हीं बच्चों को कंसीडर किया जाएगा CCA के अंदर जो बच्चे आईटीआई करने के बाद अप्रेंटिसशिप करते हैं या फिर टेंथ करने के बाद अप्रेंटिसशिप करते हैं, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं बच्चों को यहाँ पर बेनिफिट जो है मिलेगा CCA के अंदर। आपने डिप्लोमा से अप्रेंटिस किया हो या फिर ग्रेजुएशन से अप्रेंटिस किया हो तो यहाँ पर दोस्तों आपको CCA कैटेगरी के अंदर बेनिफिट्स नहीं मिलेगा, आपको CCA कैटेगरी के अंदर इंक्लूड नहीं किया जाएगा। आप लोग सेपरेट है, आपको जर्नल के अंदर ही फाइट करना पड़ेगा। ठीक है, जो भी डिप्लोमा वाले स्टूडेंट्स मेरे को देख रहे हैं या फिर ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट्स मुझे देख रहे हैं और आपने अप्रेंटिसशिप कर लिया है रेलवे से, तो दोस्तों आपको बेनिफिट्स नहीं मिलने वाला है, आपको डायरेक्ट और डायरेक्ट जनरल कैटेगरी के अंदर ही फाइट करना पड़ेगा। CCA कैटेगरी के अंदर वही बच्चे इंक्लूड होंगे जो बच्चे टेंथ बेसिस पे अप्रेंटिसशिप करते हैं या फिर आईटीआई बेसिस पे अप्रेंटिसशिप करते हैं। ठीक है, क्लॉज नंबर सिक्स वही कहता है और आप लोग एक बार देख नोटिफिकेशन के अंदर आपको मिल जाएगा। अगर आपने नहीं देखा तो उसके ऊपर मैं वीडियो नेक्स्ट बना दूंगा क्योंकि उसके ऊपर मैंने अभी तक कोई वीडियो नहीं बनाया है। बट ये चीज़ मैंने बहुत पहले भी क्लियर किया था कि CCA कैटेगरी के अंदर टेंथ और आईटीआई वाले बच्चे ही इंक्लूड होंगे CCA के अंदर, बाकी कोई भी इंक्लूड नहीं होगा। बाकी और डिटेल के लिए आप लोग नोटिफिकेशन को देख सकते हैं और वहाँ पर क्लॉज नंबर 6.0 को जरूर देखिएगा। और अगर आप लोग चाहते हैं इसके ऊपर और ज़्यादा डिटेल में बात करना तो इसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा, उसके लिए आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा अगर आप लोग वीडियो चाहते हैं तो। अब दोस्तों बात करते हैं ई पॉइंट की, जो कि यहाँ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात बताई गई है CCA कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए। इस Panel list में अगर देखा जाए तो CCA कैटेगरी वालों के लिए बहुत ज़्यादा अपडेट्स दी गए हैं, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दी गई हैं। ठीक है, यहाँ पर अगर हम बात करें ई में क्या दिया गया, तो candidates who have not complete apprentice training from railway establishment are not eligible for implement as per clause number twelve of the notification. तो दोस्तों यहाँ पर बोला गया है कि जिन स्टूडेंट्स ने अप्रेंटिस जो है वो रेलवे से नहीं किया है, अगर आपने रेलवे से अप्रेंटिस नहीं किया है और आपने फॉर्म भरते समय ग्रुप डी का जो फॉर्म होता है उस टाइम भरते समय आपने CCAA कैटेगरी के अंदर आपने फॉर्म फिलअप कर दिया है, तो यहाँ पर दोस्तों जो आपका कैंडिडेचर है वो रद्द कर दिया जाएगा, ठीक है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ वही बच्चे इंक्लूड होंगे जो बच्चे रेलवे से अप्रेंटिस करते हैं। जब आप रेलवे से अप्रेंटिस करते हो तभी जाकर आप CCAA कैटेगरी के अंदर बिलोंग करते हो, वरना आपने कहीं से भी अप्रेंटिस किया हुआ हो, चाहे ओएनजीसी से किया हो, चाहे नेवी से किया हो, चाहे प्राइवेट सेक्टर मारुति सुजुकी से किया हो, चाहे कहीं से भी किया हो, आप इंक्लूड नहीं होंगे, आप CCAA कैटेगरी के अंदर नहीं आएंगे। CCAA कैटेगरी के अंदर आने के लिए आपको रेलवे से अप्रेंटिस करना होता है। अगर रेलवे से आपने अप्रेंटिस किया है तभी जाके यहाँ पर CCAA कैटेगरी वाले जो बेनिफिट्स होते हैं, जैसे कि 20% छूट होता है, ये सब चीज़ें आपको मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। आपने कहीं से भी अप्रेंटिस किया हो, कुछ भी कर लीजिए, आपको यहाँ पर फ़ायदा नहीं मिलने वाला है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर रेलवे अप्रेंटिस को ही मिलेगा जो रेलवे से अप्रेंटिस करते हैं, ठीक है। मे बी आपको ये क्लियर हो गया होगा, क्योंकि फॉर्म भरते समय काफ़ी ज़्यादा लोगों ने गलत फॉर्म फिलअप कर दिया था, जिसकी वजह से अब उनको डीवी के अंदर बाहर कर दिया गया है। तो ये आप लोग देख सकते हैं, अगली बार आप लोग गलती मत करना। यहाँ पर CCAA कैटेगरी के अंदर वही बच्चे इंक्लूड होंगे जो रेलवे से अप्रेंटिस करते हैं। यहाँ पर आप लोग अच्छे से देख सकते हैं और ये चीज़ नोटिफिकेशन के अंदर भी दी गई थी। आप नोटिफिकेशन के अंदर 12 जो पैराग्राफ दिया गया यानी क्लॉज 12 दिया गया, उसके अंदर ये सब चीज़ें बताई गई हैं कि वहाँ पर सी सिर्फ और सिर्फ CCAA कैटेगरी के अंदर वही बच्चे इंक्लूड होंगे जो रेलवे से अप्रेंटिस करते हैं। तो मे बी आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब दोस्तों नेक्स्ट बात करते हैं एफ की। तो एफ में बताया गया the decision of RRC ER in the merit shall be final, this is only a provisional part of panel. तो यहाँ पर देखिए साफ बोला गया, मैं बार बार बोल रहा हूँ, यहाँ पर बोला गया पहला प्रोविजनल Panel list है, यहाँ पर अप एंड डाउन हो सकता है, कुछ जो है लोग इसमें आ भी सकते हैं, कुछ लोग यहाँ से बाहर भी जा सकते हैं, ठीक है। तो not the final panel list, तो यहाँ पर साफ बोला गया कि नॉट द फाइनल पैनल, ये फाइनल Panel list नहीं है दोस्तों, ठीक है। इसे फाइनल Panel list समझने का गलती मत कीजिएगा। जैसे जैसे कोई भी अपडेट आता है तो आप लोग को हर अपडेट को चेक करना पड़ेगा, क्योंकि ये फाइनल Panel list नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ प्रोविजनल है। यहाँ पर साफ लिखा है, ठीक है, कि ये फाइनल Panel list नहीं है, not the final panel list, ठीक है। तो इस चीज़ को देखिएगा, क्योंकि काफ़ी लोग इसके अंदर इन होंगे और काफ़ी लोग यहाँ से आउट भी होने वाले हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं जी में। तो जी में वही दोस्तों रेगुलर बात बोला गया कि डीवी के बाद मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ है और उसके बेसिस पे जो फाइनल हुए हैं उनका नाम दिया गया है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं जिनका भी प्रोविजनल Panel list में नाम आया हुआ है वो अपना नाम चेक कर सकते हैं, ठीक है। अपना नाम चेक कर लीजिए कि आपका नाम है कि नहीं है, क्योंकि यहाँ पर 10 पेज का पीडीएफ है और काफ़ी बड़ा पीडीएफ है, तो आप लोग सर्च जरूर कर लीजिएगा अपना अपना रोल नंबर अगर आप ईस्टर्न रेलवे से बिलोंग करते हैं तो। मेनली यहाँ पर जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें थी सब कुछ मैंने डिस्कस कर लिया। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें दी गई हैं, वो सारी इंपॉर्टेंट बातें मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली हैं। फिर भी अगर दोस्तों आपको कोई भी डाउट होता है तो आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और अपना नाम ज़रूर चेक कर लीजिए आपका नाम यहाँ पर है या नहीं है, क्योंकि अगर आपने फॉर्म फिलअप किया है ईस्टर्न रेलवे की तरफ से तो आप लोग अपना नाम ज़रूर चेक कीजिएगा कि यहाँ पर आपका नाम है कि नहीं है। यहाँ पर तीन कैटेगरी का ही रिजल्ट यहाँ पर शो किया गया है, जो कि है Ex serviceman, CCA category और यूआर वो बच्चे जिनका जो डीवी है वो हावड़ा डिवीज़न के अंदर हुआ था, ये चीज़ें मेंशन किया है यहाँ पर, तो ये सब चीज़ें देख लीजिएगा आप लोग। और सीसीए कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी अपडेट्स दी गई हैं, तो आप लोग सारी अपडेट्स को अच्छे से पढ़िएगा। यहाँ पर फिलहाल तो मैंने सारा अपडेट जो है सीसीए कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स के लिए जो भी था सब कुछ मैंने डिस्कस कर लिया, एक एक पॉइंट को मैंने कवर किया है और हर चीज़ अच्छे से क्लियर किया है। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और फिलहाल इस वीडियो को हम लोग यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।